हेलो गाइस, आज हम इंक टैंक प्रिंटर जो होता है उसके अंदर E4 जो एरर आती है उसको देखेंगे आज। इसके अंदर हमने प्रिंटर ऑन करा है और अभी चालू चल रहा, चालू हो रहा है और इसके अंदर E4 error आ गई है ऑन करते ही। अब हम इसमें क्या रिप्लेस करेंगे, कैसे क्या है वो देखेंगे। सबसे पहले हम पावर केबल निकालेंगे, फिर इसके चार स्क्रू होते हैं, जो दो ऊपर होते हैं ये खोलेंगे और दो आगे की तरफ होते हैं। फिर इसके अंदर से दो, एक स्कैनर केबल और एक डिस्प्ले केबल हटाएंगे। इसमें घेर असेंबली का प्रॉब्लम लग रहा है। हम सब पहले कि घेर असेंबली रिप्लेस करके देखते हैं। सारी केबल हटाएंगे। ये फॉर्मेटर, इसको हम साइड में रख लेंगे। घेर असेंबली के दो स्क्रू होते हैं, एक यहाँ पर एक पीछे की तरफ, वो भी खोलते हैं। और एक लॉक होता है साइड में, वो दिखाता हूँ मैं। ये देखो, ये साइड में लॉक दिख रहा है, ये वाला, ये वाला ऊपर लेना पड़ेगा, अनलॉक करना पड़ेगा इसको। इसको ये लॉक होता है।
इसके अंदर वापस फिट कर दिया इसमें घेर असेंबली में। ये देखिए, ये मैंने लॉक ऊपर की तरफ कर दिया है और ये यहाँ लगता है इस जगह। और यहाँ साइड में एक स्प्रिंग है, वो हटाएंगे। फिर इसको घेर साइड की तरफ पीछे की तरफ से पहले ऊपर करेंगे और फिर आगे की तरफ से यूं को यूं उठा लेंगे। फिर पूरा टर्न करके इसे ऊपर कर लेंगे। ये घेर असेंबली, इसमें घेर में प्रॉब्लम आ जाती है तो ये E4 error करने लग जाता है, कितनी बार पेपर पिक नहीं करता है। और ये दूसरी वाली लगाएंगे हम, जो मैं पे उस टाइम बता रहा था लॉक, ये वो लॉक होता है, ये यहाँ से सीधा यहाँ लगता है इस जगह। ये लॉक यहाँ से ये नीचे की तरफ होके इस जगह लग जाता है फ्री होके। ये जो यहाँ लगा हुआ है, हम वापस से तिरछा करके पहले इस साइड लगा के फिर पहले आगे की तरफ लगाएंगे गियर असेंबली और पीछे की तरफ फिर बाद में। आगे फिट करने के बाद पीछे लॉक कट लगा हुआ है उसके अंदर फिट करेंगे। एक दिखाता हूँ मैं, पहले आगे की तरफ लगा देंगे बिल्कुल सही, बिल्कुल परफेक्ट। फिर उसके बाद पीछे की तरफ ये लॉक के, लॉक नहीं सॉरी, जो कट लगा हुआ है इसके अंदर फिट होगा। अब ये जो लॉक है इसमें से निकाल के इसमें लगाना है। ये लॉक लगा दिया। स्प्रिंग लगाते हैं हम। और हम अब स्क्रू लगाते हैं।
कितनी बार स्लिप हो जाता है, स्क्रू नीचे गिर जाता है लगाते वक्त। मैग्नेट अभी मेरे पास मैग्नेट नहीं है तो मैं एक काम करता हूँ, जो इसकी इंक होती ना, वेस्टेज इंक, हल्की सी लगा के इस पर रख दूँगा, लगा दूँगा तो ये स्क्रू चिपक जाएगा इस पर। ये हो गया। इसको साफ़ कर लेता हूँ मैं। इसको वापस से लगा देंगे। इधर लॉक है, लॉक में सही फिट करके स्क्रू लगाएंगे। अब इसमें तीन जो स्क्रू होते हैं वो लगाते हैं। और फॉर्मेटर लगाते हैं, इसमें सारी केबलें अटैच करते हैं। और सबसे बड़ी बात है कि इसकी जो वायर होते हैं उनको बहुत ध्यान से वापस से यहाँ फिट करना पड़ता है। कितनी बार प्रॉब्लम होती है, बाहर केबल रह जाती है तो कैरेज के अड़ती है, कैरेज से। ये जैसे कैरेज इधर आया तो ये अड़ जाएगा, और कितनी बार फिर अड़ने के बाद है ना E3 error कर जाता है। इसलिए केबल बिल्कुल सही रखना।
स्क्रू दो होते हैं इसमें फॉर्मेटर के, दोनों लगा दिए। अब हम सिर्फ अब स्कैनर बचाए, स्कैनर लगाते हैं। स्कैनर केबल, डिस्प्ले केबल लगाएंगे। हम एक बार टेस्ट करेंगे। हम देखते हैं E4 आता है या नहीं। ये प्रिंटर रेडी मोड आ गया है। रेडी मोड पे हम फोटोकॉपी करेंगे एक बार। ये प्रिंट आ रहा है अब। ये प्रिंट आ गई है इस बुक की। ये प्रिंटर हो गया रेडी।